Hello everyone, welcome to my channel Noor fashion world. Friends, मैं आज आपके लिए designer neck लेके आई हूँ विद thermocol बटन के साथ। चलिए, ये हमारा कुर्ते का कपड़ा है जिसपे हम बनाएंगे, डेमो है ये, इस पे हम डिजाइन बनाएंगे। सबसे पहले आप हमेशा जो neck बनता है वो बुकरम पे बनता है। कभी भी सबसे पहले इसका जो कुर्ता होता है उसका आप neck नहीं काटना चाहिए कभी भी। हमेशा बुकरम पे पहले neck काटिए, तभी वो फिनिशिंग से बनता है। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ। ये हम साइड में रख देते हैं। और ये है हमारी thermocol की गोलियां जो हमने बनाई है, जो हमारे neck design में लगेंगी। ये thermocol के बटन मैंने आपको पिछली वीडियो में बताए थे, मैं आपको इसके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। ये हमारा बुकरम है, हम boat neck पे डिजाइन बनाएंगे। हमारा boat neck का जो चौड़ाई है, जो उसकी ब्रॉडनेस है, वो हम नाप लेंगे। डबल फोल्ड है, यहाँ से मुड़ा हुआ है, फोल्ड है यहाँ से, तो उसकी हम चौड़ाई लेंगे पाँच, यहाँ पे हम ले लेंगे पाँच। और जो इसकी लंबाई है वो कम ही रखते हैं क्योंकि इसकी चौड़ाई ज़्यादा होती है इसकी, इसीलिए इसकी लंबाई कम रखी जाती है ताकि वो हमारे कंधों से ना गिरे, इसलिए इसलिए इसकी लंबाई कम रखी जाती है। इसकी लंबाई हम ले लेते हैं साढ़े तीन। अब इसको हम इसको हम मिला लेंगे, इससे गोलाई से गोलाई दे देंगे। ये हमने गोलाई दे दी है। अब हम इसको काट लेंगे और आपको जितना चौड़ा बुकरम रखना है उतना आप ले लो। यहाँ पे मैं ये पौना इंच ले रही हूँ, यहाँ से पूरा ऐसे ले लेंगे हम। हम इसको काट लेंगे। अब ये देखिए फ्रेंड्स, हमने ये neck काट लिया है। ये इस तरीके से आ जाएगा boat शेप में। अब हम इसको कपड़े के ऊपर रख के सेट करेंगे। ये हमारा कपड़ा है जिसके ऊपर हम इसको सेट करेंगे पहले। इस तरीके से ये सेट हो जाएगा और हम यहाँ पे एक सिलाई लगा लेंगे ताकि ये जो हमारा बुकरम है ये खिसके ना। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये सिलाई लगा ली है, वाइट धागे से ही लगाई है, ये पूरी सिलाई लगा ली है। अब हम इसको काटेंगे, शेप में काट लेंगे इसको। अभी हम ये नहीं काटेंगे, अभी ये अंदर वाला कपड़ा नहीं काटेंगे, जब हम कुर्ते पे सेट करेंगे जब काटेंगे। इसको हम यहाँ पे इतना इतना काट लेते हैं।
ये देखिए फ्रेंड्स, अब ये हमने काट लिया है। अब ये इतना इतना मुड़ जाएगा, ऐसे मुड़ के, और इसमें ये किनारे की सिलाई आ जाएगी पूरे में। मैं आपको सिलाई लगा के दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने पूरे में ये कपड़ा पकड़ के और सिलाई लगा दी है, और मैंने यहाँ पे हल्का हल्का कट भी दे दिया था ताकि ये आसानी से इस तरफ मुड़ जाए। तो चलिए जो एक्स्ट्रा कपड़ा है हम उसको भी फिनिशिंग से काट देंगे ताकि हमारा जो neck है उसमें फिनिशिंग लगे। तो चलिए इसको काट देते हैं इतना इतना, बिल्कुल किनारे से, बिल्कुल किनारे में नहीं जाना, नहीं तो हमारी सिलाई कट जाएगी। ये देखिए हम कैसे काटते हैं। ये हमने काट लिया है। अब हम हमें जो वो लगाना है, इसमें जो thermocol के जो बटन लगाने हैं वो हमें, ये है उल्टा साइड neck का जो उस तरफ को ऐसे पलट जाएगा कुर्ते पे, और ये है हमारा सीधा साइड। हमें सीधे साइड से हमको जो thermocol के बटन है वो सेट करने हैं, इसी इसी बुकरम पे सेट करने हैं पहले। तो हम कैसे करेंगे, हमें यहाँ पे निशानी चाहिए, पहले तो एक निशानी चाहिए हमें ताकि हम वो सेट कर लें। तो वो निशानी हम कैसे लगाएंगे, हमें बिल्कुल यहाँ पे सिलाई लगानी है बुकरम के और ये बिल्कुल नजदीक एक सिलाई लगानी है ताकि हमें ऊपर भी उठ जाए, इस तरफ उठ जाए वो सिलाई, और उसके ऊपर हम अपने जो वो वो सेट कर पाए जो thermocol के जो बटन है। तो चलिए लगाते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो हमने सिलाई लगाई है ये इस तरफ लगाई है, तो अब ये यहाँ पे भी आ गई है। ये देखिए ये वाली। अब हम इस पे कैसे सेट करेंगे, पहले मैं आपको बता देती हूँ। इस पे चौक का निशान लगा के कि व्हाइट धागा शायद आपको अच्छे से ना दिख रहा हो, तो मैं इसमें ये लगा देती हूँ ये निशान, तो आपको शायद साफ नजर आ पाए। ये देखिए, ये इस तरीके से मैं निशान लगा लिया। ये अब हम जो हमारे जो thermocol के जो बटन है वो हम इसमें सेट करेंगे आधे आधे इंच की दूरी पे। तो आप देखिए कैसे सेट करना है हमें। thermocol का जो ये वाला है इस तरह, ये जो ये इस तरीके से हमें लगाना है, ये इस लाइन पे ये इस तरीके से लगाना है हमें। इस तरीके से हमें ये सेट करते जाना है पूरे में आधे आधे इंच के ऊपर ये हम सेट कर देंगे। पहले हम मार्क कर लेंगे, आधे आधे इंच पे हम मार्क कर लेते हैं, फिर हम इसको सेट करेंगे। तो चलिए हम मार्क कर लेते हैं आधे आधे इंच की दूरी पे, यहाँ से एक इंच की दूरी पे, क्योंकि यहाँ पे आधा जो आधा इंच वो दब जाएगा kurti में, इसलिए यहाँ से एक इंच की दूरी पे। अब आधा आधा इंच की दूरी पे ये इस तरीके से हमने निशान लगा दिया है। अब हम अपने इस पे ये सेट करेंगे। मैं आपको मशीन पे दिखाऊंगी इसे, क्योंकि ये बहुत ही थोड़ा डिफिकल्ट है, तो इसीलिए मैं आपको मशीन पे दिखाऊंगी। ये हम ऐसे लेंगे और इसको इस तरीके से पकड़ के, ये देख लीजिए, ये हमारा उल्टा साइड है, ये बुकरम हमने लगाया है, और ये हमारा सीधा साइड है जो पलट के हमारा उल्टी साइड कुर्ते में दिखता है, वो साइड है ये। तो आइए हम लगाते हैं, इस पे सेट करते जाएंगे एक एक ये इस तरीके से। ये बहुत ही तसल्ली से करना पड़ता है। ये हमारा लग गया है ये। हम अब दूसरा उठा के और इसको भी ऐसे ही लगाएंगे जैसे वो लगाया है तरीके से। बहुत ऐसे जल्दी मशीन नहीं घुमानी पड़ती है, बहुत धीरे धीरे घुमानी पड़ती है इसके। ये हमारा दूसरा भी लग चुका है और इसी तरह हम सारे लगा लेंगे अपने पूरे neck. ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमने पूरे लगा लिए हैं। अब हम इसको अपने जो कुर्ता है उस पर सेट करेंगे। तो चलिए पहले हम इसके सेंटर में एक कट लगा देंगे ताकि हम इसका सेंटर पता चले। तो इसको ऐसे मिला के इधर हम एक कट दे देंगे। अब जो ये हमारा कुर्ते का कपड़ा है इस पे हम सेट करेंगे। तो इसका भी सेंटर पॉइंट जहाँ पे है वहाँ पे हम एक कट लगा देंगे इस तरीके से। ये देखिए, अब हम अपना ये जो कुर्ते का कपड़ा है ये इसको इस तरीके से रखेंगे। ये हमारा जो फ्रंट साइड है उसका राइट हिस्सा है, राइट है, और ये हमारा जो बुकरम का है, ये जो हमने यहाँ से लगाई है, ये इसको ऐसे रखेंगे और ये इधर ये सेंटर पॉइंट इसका मिला देंगे। और अब हम इसको ये एक सिलाई यहाँ बीच में लगाएंगे हम, ताकि हमारा खिसके ना। मैं आपको दिखाती हूँ लगा के। ये देखिए हमने एक बीच में लगा ली है यहाँ पे सिलाई। अब हम ये जो हमने पहले सिलाई लगाई थी अपने ये निशान के लिए, ताकि हमारा उस साइड भी उठ जाए, उसी के ऊपर एक बार और सिलाई लगा देंगे। ये हमारा ये जो हमारा ये आ रहा है ना, इसके ऊपर हम सिलाई लगा देंगे। चलिए मैं आपको सिलाई लगा के फिर दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमने सिलाई लगा ली है। और सिलाई हमने कौन सी सिलाई के ऊपर लगाई है, जिस पे हमने पहले ये सेट की थी, उसी सिलाई जो हमारी हमने ये सेट किया था thermocol के जो अपने बटन है उसकी सिलाई यहाँ पे भी हमें नज़र आ रही है। तो उसी सिलाई पे हमने इसको जॉइंट किया है अपने neck को।
उसी पे, क्योंकि ये बहुत ध्यान से करना पड़ता है, क्योंकि इसके नीचे हमारे जो ये बटन है thermocol के। तो फ्रेंड्स हम यहाँ से आधा आधा इंच की ये छोड़ के फिर काट लेंगे। चलिए हम काटते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमने काट लिया है यहाँ पे अपना neck, ये हटा देते हैं। अब हम यहाँ पे कट का निशान दे देंगे थोड़ा थोड़ा इस पूरे गले पे, ताकि हमारा आराम से उस साइड ऐसे मुड़ जाए। आराम से करना है बहुत। ये देखिए, ये हो गया हमारा, हमने कट लगा लिया। अब हम जब इस neck को इस साइड मोड़ेंगे तो ये इस तरीके से पूरा डिज़ाइन बन जाएगा। देखिए इस तरीके से पूरा डिज़ाइन निकल के आएगा। बड़ा ही प्यारा डिज़ाइन लगता है ये, boat neck में स्पेशली बहुत प्यारा लगता है। इस तरीके से आप सेट कर लीजिए इसको पहले अच्छे से, और फिर इसको अभी हमें एक सिलाई देनी है। इसको बिल्कुल किनारे से सिलाई देनी है ताकि ये जो हमने ये thermocol के जो बटन लगाए हैं ये और अच्छे से सेट हो जाए इस पर। तो हम पूरे neck पे मैं आपको सिलाई लगा के फिर दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे किनारे की सिलाई लगा ली है जिससे ये और अच्छे पक्के सेट हो। ये देखिए हमारा neck कैसा बना है। फ्रेंड्स आपको कुछ पूछना है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो हमारी पसंद आई है तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.